आप में आप नितुक्ष है सबसे पहले सबस्रीनेकी फिर अपने में डेखेंगे इसका rewarding अपने कि इंटीफिकेशन ऑस ही मतलग कैसे हैं अपन नतरीका जीकाए ना में कि अपने तरीका नहीं है एक हैं कि हां की इसमें लगे गए है जो पितले मिन रहुद ने तरीके कर देंगे वह साथ ही करने हैं बिस्कली स्टार्ट गरुते है Cambridge ANYगाला इस वाले चल्य मैं मैं मतलग किगी इस में इस nes तो सेट एंपर जया ओट पूटल इए है ठीक है आपनेको barre चीमपल तरीका है सब्सक्राइब निकालके देना है फर्स्ट दिखा यहाँ पर है सेकंड यह रहा और थेड़ सेवन ने तो सेवन दे दिया आपने सॉटिंग वड़ा सिंपल तरीका आपन पूरा एरे सॉट कर लें तो अपने पाता दाएगा थ्री फोर सेवन टैन फिफ्टीन और ट्विंटी फिर अपने को क्या है यह 0,1,2,3,4,5,6 तो अपने को थेड़ स्मॉलस देना है मतलग कि अपने को एरे ओफ के माइनस वन रिटर्न करना है सॉट करने के बाद तो एरे ओफ इंटेस 2 रिटर्न करना है सिंपल इंटेस 2 पर अपने पास 7 आ जाया ठीक है पर सॉर्टिंग में के कमटरीटि आती है एलाग एन अरती राइट आती है अपने इसको किसमें ड्यूस करना चाहते है एलाग के कीई आपने को पादा इसमें हीप लगेगा हीप कैसे लगेगा अपने को बता ए है इक एक इस आइंटिफिकिकिसन नहीं देखा था और तो जानके प्रीविज वी तो इदेटिफिकेस्ट पूरी होगी, मतलब कि यह हीप के लिए क्वालिफाई कर गया है, मतलब कि इसमें हीप लगएगा, ही लगएगा, ठीक है, हीप लगागे तो मैं एल लोग N से एल लोग K कर सकता हूं, अब मैंको यह डिचाड़ करना है, मैं कहुं सा हीप लगाँ, मैं मैंने तो क्या बोला था, smallest दे रखा है तो क्या हीप लगाना है, maximum हीप लगएगा, और जब largest पूछा है तो minimum हीप लगएगा, कौन सा हीप लगएगा इसमें, maximum हीप, ठीक है, तो अपने को समझ में आ चुका है कि कैसे क्या गरना है, array लिख लेते, array कि आपने पास 7, 10, 4, 3, 20, 50, और k is equal to 3 दे रखा है, this is our array and this is our max heap, मैंने क्या बोला क्योंकि smallest पूछा है, smallest के पूछा है, तो अपने max heap बनाएंगे, max heap मैं आप इस array को traverse करेंगे, 10 आया, 10 into, इसमें पुस्ट कर दिया, ठीक है, 10 आया, 10 पुस्ट कर दिया, फिर आपन फूर पे आए, मैंने क्या बोल होगा, मैं इसको फिर से के पर लिया हुआ, तो जैसे मैं पहला element पुस्ट किया, पहला element पुस्ट करते हैं, चेक करूँँए, size greater है कि नहीं है, तो फिर मैं अगला element पूस्ट करूँँए, तो क्या जागा, यहां पे heap में, यह 4 पूस्ट करूँँए, क्योंकि max heap हैं तो top मे मैं इसा greatest element होगा है ना max heap है पर मैं ऐसा कर लेता हूं मैं sorted में ही रख लेता हूं इसको हमें साब basically यह sorted में को जरूरी नहीं है तो अभी मैं इसका size check करा इस greater rank के आ रहाए गया नहीं तो फिर मैं अगले आगे पर आ गया तो मैं यहाँ पर 3,4 और 10 कर लेता हूं अभी size greater than 3 इस greater than 3 नहीं है एक को लवी ठीक तो मैं अगले element पर आ जाता हूं basically मैं तुमको यह बोला हूं कि यह जो heap है यहाँ पर यह heap ऐसा भी हो सकता है 10 और 3 और 4 भी हो सकता है heap अपने को यह नहीं बोलता कि इसमें जो यह जो elements है वह हमें सब्सक्राइब में हो 3,4 और 10 ही हो 3,4,10 नहीं हो जरूरी नहीं है इतना guarantee देता है कि यहाँ पर जो element है वह अभी तक का maximum element होगा हीप में जितनी भी element है 10 है 3 और 4 है तो इसमें सब्सक्राइब से greatest element है वह top पे होगा max heap में इतनी guarantee देता है और बाकि अंदर जो element है वह sorted है कि नहीं इसी guarantee नहीं देता है heap इसके अपने जरूरत भी नहीं पड़ेगी तो मैं माल लेता हूँ कि this sorted में है पर ऐसा कोई जरूरी नहीं है अंदर sorted हो मैं sorted माल लेता हूँ कभी किससे कोई problem करोगे तो इसमें कभी कोई tension नहीं होगी कि heap में क्या गड़वड हो रही है अंसौर्टन मानों चैम मत मानों ठीक है मैं उपर वाला element ही करता है ठीक है तो मैं माल लेता हूँ कि ऐसा आ गया इसके वाद अभी अपने क्या इंसेट करा है 20 इंसेट करा हूँ सेवन राइट यहापर 7 से अपने इंपुट करना ही भूलगा उसके पाढ़ 7 और 10 आ जाएगा फिर यहापर आ जाएगा plus terrorism ब्म और 10 अपैं boy अपन यहापन अपर इंटू करेंगे किया यहापर जब अपन 3 डालेंगे न अजब अपन आ घ् at 8 4, 7 और 10 अपन 7 यहां से input करना भूल कहता है जब यहां पर 7 आ जाएगा तो अभी इसका size चेक करेंगे इस size इसका क्या है? gradient 3 हो रहा है तो इसका size gradient 3 हो रहा है तो अपन यह pop कर देंगे top का element क्योंकि अपने को size अभी भी gradient 3 नहीं करना है तो यहां पर आजाएगा अगली बार pop करने के बाद यह scenario बन जाएगा 20 maximum पर आएगा फिर सापने इसका size चेक करेंगे size gradient 3 हो रहा है तो फिर से इसको pop कर देंगे फिर अपने पास element आजाएगा यह heap आजाएगा कुछ इस तरीक एगा 4 और 7 फिर अपन 15 पर आजाएगे फिर 15 को push करेंगे इसके उपर और फिर से size चेक करेंगे size इतना ही होना चाहिए size is equal to 3 होना चाहिए तो इसको pop कर देंगे pop करने के बाद अपने पास last मा जाएगा 3, 4 और 7 जो अभी top का element आएगा जो पूरा area traverse हो चुगा होगा तो अभी top element है वो basically अपने पास जो अपने output मांग रहा था 4 heap यहां क्यों ही size क्या है क्ये size क्या है तो अपने यह क्या हो जागा case smallest element आ जागा top last में अपने को heap का top return कराना है simple code लिख लिए इसका तो अपन क्या कर रहे है basically अपने इस area को traverse कर रहे है from index 0 to size minus 1 तराप से traverse कर रहा और traverse करके हर एक बार अपन इसमें डाल ले है heap में maximum heap में डालते ही अपन इसका size भी चेक कर रहे है कि के से greater हो गया के से greater हो गया तो अपन पॉप कर रहे है ठीक है हर बार डालते ही अपन जैसी push कर रहे है न तो अपन इसके बास size का भी चेक कर रहे है कि size तो गई greater नहीं हो गया ठीक है तो पर इसका code लिख लेते है code बड़ा simple होने वाला है मैंने क्या बोला कि यहां पर अपन एरे बना लेते है एरे एरे क्या था मेरे पास एरे वह 7 10 4 3 20 & 15 यह था एरे ओके दिखल दू 3 दे रखा था मैंने स्थे माले क्या बोला क्योंकि इसमें smallest निकालना है तो मैं maxi बना हुआ ठीक है तो मैंने maxi बना दिया यह maxi बना ले माल लेते हैं अपने पास array दे रखा है input में और अपने पास के दे रखा input में और array का size भी अपने input में दे रखा हुआ तो यह 3 variable अपने input में ले लिए है उसके पास से देखते हैं क्या होना है input तो ले लोगे CIN वगेरा करके input अपने ले लिए है इसके बाद अपने max heap बनाना है max heap कैसे बनाना है मैंने तुमको previous वीडियो में सिखाया था priority Q simple int लिखा max heap बना दिया यह मेरा max heap हो गया फिर मैंने बोला कि अब मैं array को traverse करूँआ traverse कर रहा हूं index 0 से तो मैंने simple सा एक loop लगा दिया हूं last तक जा रहा हूं कोई typical बात नहीं है तो मैं हर बार जब भी traverse करूँआ तो मैं array को जब भी traverse कर रहा हूं तो मैं पहला element इसको मैं push कर देता हूं तो मैंने इसको push कर दिया maxheap.size is greater than k अगर ऐसा है तो मैं इसको top का element है वो push कर दोगा अभी तो ऐसा है नहीं तो आपन और push करते जाएंगे यहां पर आ जाएगा 10 फिर यहां पर आ जाएगा 4 अगला element ठीक है फिर यहां पर 3 आएगा तो अभी size greater than k हो जाएगा तो आपन यह पॉप कर देंगे जब भी size greater than k हो जाए तो आपन क्या करना है इसका जो top था ना वो आपन ने पॉप कर दिया basically maxheap.pop simple आए यह बास समझाएगा जिदा stack में होता ना top होता है pop push वैसे इस priority queue में होता है बास इसमें क्या है हमेसा जो major index जो greatest element है वो top पे आगा maxheap में पे तो smallest element top पे आएगा यह कर दिया मैंने क्या बोला यह से करकर करके पूरा index यह अपन पूरा area traverse जाएगा आखिर पूरा area traverse जाए तो अपने को answer कहा पन मिलेगा इसके top पे मैं को 7 मिलेगा तो मैं आखिर return कर दूँगा maxheap.top इतना से code है इसमें आगर तुमें कुछ समझ में नहीं आए तो बताना मुए कुछ comment में लिखके बिसिकली बहुत easy है जैसे जैसा मैंने करा जैसे जैसा मैंने बोला वह सब्सक्राइब करता है मैं का array दे रखा है बहुत simple है right I hope समझ के आगया हुआ next video में मिलते हैं फिर